उधारण 6 निम्लिखित को हल किजिए पहला वर्गमुल 3 गुणा वर्गमुल 5 हमारे पास वर्गमुल 3 को गुणा करना है वर्गमुल 5 से तो वर्गमुल 3 गुणित वर्गमुल 5 के लिए सबसे पहले हम इन दोनों संख्या को वर्गमुल में गुणा करेंगे तो यहाँ पे 3 गुणित 5 जिसे हमने वर्गमुल चिन के अंदर लिखा बराबर वर्गमुल 3 पंचे 15 तो यहाँ वर्गमुल 3 गुणित वर्गमुल 5 क्योंकि यह दोनों वर्गमुल है तो वर्गमुल का गुणा करने के लिए हम वर्गमुल के चिन के अंदर में दोनों संख्याओं का गुणा करेंगे तीन गुणित 5 बराबर वर्गमुल 15 यहाँ इस उधारन का हल होगा दो वर्गमूल तीन गुणा साथ वर्गमूल दो हमें दो वर्गमूल तीन गुणित साथ वर्गमूल दो का गुणा ग्याद करना है सबसे पहले हम गुणा करने के लिए 2 और 7 का अपस में गुणा करेंगे और वर्गमूल संख्या जो है वर्गमूल 3 को वर्गमूल 2 से गुणा करेंगे इसके लिए हमने 2 और 7 को एक कोश्टक में गुणा करने के लिखा गुणित फिर वर्गमूल की जो संख्या है वर्गमूल तीन और वर्गमूल दो को एक कोश्टक में लिखा बराबर दो सत्य चौदा गुणित वर्गमूल तीन गुणित वर्गमूल दो के लिए हम वर्गमूल के चिन में तीन गुणित दो को वर्गमूल चिन के अंदर लिखेंगे बराबर चौदा वर्गमूल तीन दोनी छे तो दो वर्गमूल तीन गुणित साथ वर्गमूल दो का गुणा जो है हमें प्राप्त हुआ चौदा वर्गमूल छे यहां इस उधारन का हल होगा तीन कोश्टक में दो धन वर्गमूल तीन कोश्टक में दो रिण वर्गमूल तीन कोश्टक में दो धन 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 वर्गमूल त इनका हमें गुडा ग्याद करना है गुडा करने की लिए सबसे पहले हम यह देखते हैं कि इसमें हम सर्वसमीका का प्रयोग भी कर सकते हैं हमने सर्वसमीका जो जानते हैं कि चूकि A धन B A रिण B today इसमें बराबर A का वर्ग रिण B का वर्ग होता है अब यहाँ पे हम 2 को A मानेंगे धन B जो है हमारे पास वर्ग मुल 5 यह पहला कोश्टक दूसरा कोश्टक में A रिण B तो यहाँ पे हम A जो है हमारा 2 रिण B जो है हमारा 5 अब यहाँ पे हम इस सरस्वमिका का प्रयोग करेंगे ए धन बी गुणित ए रिण बी बराबर ए का वर्ग रिण बी का वर्ग तो अब यहाँ पे ए जो है हमारा दो है तो हम क्या लिखेंगे दो का वर्ग अब यहाँ पे है बी का वर्ग तो बी क्या है हमारा बच्चो वर्ग मूल पांच तो हम क्या लिखेंगे यहाँ पे बी है हमारा वर्ग मूल पांच का वर्ग बराबर दो का वर्ग जो है तो गुणित दो लिख सकते हैं और वर्गमूल पांच का वर्ग जो है वर्गमूल पांच गुणित वर्गमूल पांच होता है बराबर दो गुणित दो चार रिण वर्गमूल पांच गुणित वर्गमूल पांच बराबर पांच होता है चुकि वर्गमूल पाँच गुणित वर्गमूल पाँच को हम वर्गमूल पाँच गुणित पाँच के रूप में लिखेंगे चुकि यहाँ पे वर्गमूल में 5 गुडित 5 दो ऐसे जोड़े हैं 5 के तो यहाँ पे वर्गमूल से 5 बहार आता है तो वर्गमूल 5 गुडित वर्गमूल 5 बराबर हमने देखा कि इसका जो उत्तर है में 5 प्राप्त होता है तो यहां पे हमने वर्मूल पांच गुडित वर्मूल पांच बराबर पांच लिखा बराबर चार रिण पांच बराबर रिण एक इस तरह से हमने देखा दो धन वर्मूल पांच और दो रिण वर्मूल पांच जिनका गुणा जो है वहा रिण एक प्राप्त हुआ यहां इस उधारण का हल होगा चार कोश्टक में वर्गमूल साथ धन वर्गमूल तीन दूसरे कोश्टक में वर्गमूल दो धन वर्गमूल पांच हमें गुणा करना है वर्गमूल साथ धन वर्गमूल तीन जो की पहले कुष्टक में है इसका गुणा जो है हमें वर्गमूल दो धन वर्गमूल पाँच से ये कुष्टक के दोनों संख्या जो है इसे आपस में गुणा करना है तो यहाँ किसी भी प्रकार की कोई सरसमी का हमारे नहीं लग रही है इसके लिए जो है हम सबसे पहले क्या करते है कुष्टक का पहला पद है हमारे पास वर्गमूल साथ अब हम वर्गमूल साथ जो की पहला पद है उसे पहले लिखेंगे और दूसरा कुष्टक वर्गमूल दो धन वर्गमूल पाँच इसे हम इसके वर्गमूल साथ के सामने पर लगाएंगे इसको गुणा करेंगे फिर धन वर्गमूल तीन का गुणा फिर से दूसरे कोश्टक के संख्याओं से गुणा होगा तो हमने दूसरा कोश्टक वर्गमूल दो धन वर्गमूल पाँच को लिखा पहला पद है हमारा वर्गमूल साथ जिसको हमने लिखा उसके बाद दूसरे कोश्टक को हमने सामने पे लिखा क्योंकि हम इससे गुणा करेंगे फिर वर्गमूल तीन को पुना दूसरे कोश्टक से गुणा करने के लिए धन वर्गमूल तीन को लिखा और दूसरा कोश्टक इसके सामने रखा अब जब हम कोश्टक को खोलेंगे तो हमें क्या प्राप्त होंगा वर्मूल साथ गुणित वर्मूल दो धन वर्मूल साथ गुणित दो हुआ वर्मूल साथ गुणित वर्मूल दो अब वर्मूल तीन को फिर कोश्टक की दोनों पदों से गुणा करेंगे तो पहले वर्मूल तीन गुणित वर्मूल दो धन धन को जब गुणा करें तो धन वर्मूल तीन गुणित वर्मूल पाच बराबर यहां पे हम वर्मूल साथ गुणित दो वर्मूल के अंदर ले लि वर्मुल साथ गुडित पाच धन वर्मुल तीन को गुड़ा करना है वर्मुल दो से तो ये आ जाएगा वर्मुल तीन गुडित दो धन वर्मुल तीन को जावा वर्मुल पाच से गुड़ा करेंगे तो वर्मुल के अंदर में तीन गुडित पाच लिखे बराबर यह हुआ वर्मुल 7 दुनी 14 धन वर्मुल 7 पंचे 35 धन वर्मुल 3 दुनी 6 धन वर्मुल 3 पंचे 15 अब यह जो है हमारा दो संख्याओं का जो गुणा है उसका यहाँ हल है या इस उधारण का हल होगा